शहर की ताज़ा खबरें देखने के लिए INBCN News को यूट्यूब पर लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें। महाराष्ट्र सरकार ने सोमवार की शाम को राज्य के सभी हवाई अड्डों से यात्रा करने वाले यात्रियों के लिए दिशा निर्देशों की घोषणा की। दिशा निर्देश हवाई अड्डे के प्रशासन और यात्रियों के लिए महत्वपूर्ण निर्देश प्रदान करते हैं। तदनुसार राज्यों में हवाई अड्डों पर पहुंचने वाले सभी यात्रियों को अपने बाएं हाथ पर मुहर लगाई जाएगी और यात्रियों को 14 दिनों के लिए घर के अलगाव में रहना होगा। इस अवधि के दौरान हर कोई अपने स्वास्थ्य का ख्याल रखना चाहता है। राज्य सरकार की यह दिशा निर्देश नागपुर में भी लागू किया जा रहा है और निगम की स्वास्थ्य टीम के माध्यम से आने और जाने वाले प्रत्येक यात्री थर्मल स्क्रीनिंग की जा रही है। राज्य सरकार द्वारा जारी दिशा निर्देशों के अनुसार हवाई यात्रा करने वाले प्रत्येक यात्री को आरोग्य सेतु ऐप डाउनलोड करना होगा और आवश्यक जानकारी भरनी होगी। प्रत्येक यात्री को यात्रा की शुरुआत से पहले हवाई अड्डे के प्रबंधन द्वारा थर्मल परीक्षण किया जाता है और केवल वे यात्री जो कोई लक्षण नहीं दिखाते हैं, उन्हें ही यात्रा के लिए विमान पर चढ़ने की अनुमति दी जाती है। एयरलाइन स्टाफ, चालक दल सहित सभी यात्रियों को मास्क पहनना चाहिए और साथ ही प्रस्थान और आगमन के बाद भी सभी स्थानों पर सामाजिक दूरी का सख्त पालन करना चाहिए। हवाई अड्डे पर चिकित्सा कर्मियों द्वारा जांच की जाती है। डॉक्टर बाबा साहब आम्बेडकर नागपुर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे पर आने और जाने वाले सभी यात्रियों का थर्मल परीक्षण भी किया जा रहा है। इसके लिए निगम की स्वास्थ्य टीम तैनात है। यदि थर्मल निरीक्षण में कोई लक्षण पाए जाते हैं तो संबंधित यात्री को निकटतम चिकित्सा सुविधा में ले जाया जाएगा और केंद्र सरकार द्वारा जारी किए गए दिशा निर्देशों के अनुसार आगे की कार्रवाई की जाएगी। यात्रियों को अपने घर से हवाई अड्डे या हवाई अड्डे से आने या जाने से पहले स्वयं के वाहन में यात्रा करनी होगी। विशेष रूप से प्रतिबंधक क्षेत्र से हवाई अड्डे या हवाई अड्डे से प्रतिबंधित क्षेत्र की यात्रा की अनुमति नहीं है। प्रत्येक यात्री को हवाई अड्डे पर एक स्वघोषणा पत्र में संबंधित यात्री प्रतिबंधित क्षेत्र में है या नहीं, वह किसी भी प्रकार के अलगाव में नहीं है, उसके पास कोई लक्षण नहीं है। यदि कोरोना का परीक्षण किया जाता है तो उसकी रिपोर्ट का परीक्षण नकारात्मक है। सभी जानकारी प्रस्तुत की जानी चाहिए। उपरोक्त नियमों का पालन करना अनिवार्य होगा। उड़ान के बाद प्रत्येक यात्री चौदह दिनों के लिए घर पर अलगाव हो जाएगा। इस मामले में यह सुनिश्चित करने के लिए ध्यान रखा जाना चाहिए रिश्तेदारों द्वारा कोई मदद नहीं दी जाती है और चौदह पृथक्करण का पालन बहुत सख्ती और बिना शर्त के किया जाना चाहिए। INBCN News के लिए अभिषेक पानसी की रिपोर्ट।